हेलो व्यूअर, chawal ke aata और दही से बने हुए ये rice fingers बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आएंगे। रेसिपी देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल को अब तक आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, snack recipe बनाना शुरू करेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। पैन में पानी ऐड कर लेंगे, आधा कप जितना पानी। मेजरमेंट सारे करेक्ट ले लीजिए। आधा कप जितना पानी ऐड कर देंगे। अब ये पानी में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब जैसा खाते हैं नमक वही हिसाब से नमक को ऐड कर लीजिए। अब ये पानी को गर्म होने देंगे। एक टेबलस्पून जितना घी ऐड कर लेंगे। घी या बटर ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं घी ऐड कर रही हूँ। अब ये घी को मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होने के बाद एक टीस्पून ज़ीरा और हाफ टी स्पून कलौंजी ऐड कर लेंगे। कलौंजी बहुत ही हेल्थी है, आप नहीं डालना चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, थोड़ा कड़वी रहेगी ये। अब एक कलौंजी और जीरे को ऐड कर लेंगे पानी में। वन बाई फोर्थ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर लेंगे। तीखे के हिसाब से लाल मिर्ची थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। मैं बच्चों के बना रही हूँ इसलिए थोड़ा कम ही डाल रही हूँ। अब ये अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैं ये कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ, ये भी ऑप्शनल ही है। यहाँ पे आप चाहे तो थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता या कड़ी पत्ते को भी ऐड कर सकते हैं। अब ये मिक्स कर देंगे और ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। आप चावल का आटे को डाल लेंगे। एक कप जितना चावल का आटा, आधा कप जितना पानी और एक कप जितना चावल का आटा ऐड कर लेंगे। अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। एक आधा मिनट तक भून लेंगे। मैं इसी तरह बना रही हूँ। आप चाहे तो पानी गर्म करके भी ये चावल के आटे में मिला सकते हैं। पानी गर्म करके इसमें ज़ीरा, ये कलौंजी सब डाल के थोड़ी देर पकाने से पानी में फ्लेवर्स अच्छा आ जाएंगे, इसलिए मैं इसी तरह बना रही हूँ। अब ये अच्छा सा मिक्स हो गया है तो गैस को ऑफ कर देंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। अभी आटे का मिक्सचर ठंडा हो गया है। एक मिक्सिंग बाउल में ऐड कर लेंगे। ऐड करके हाथ से अच्छे से मसल देंगे। अब ज़रूर ट्राई करके देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी ये snack recipe. अब इसमें ऐड कर देंगे अच्छा सा मसलने के बाद आधा कप जितना दही। आधा कप जितना ही दही ले लीजिए। दही की क्वांटिटी आप थोड़ा कम करके डालेंगे तो पानी की क्वांटिटी एक्स्ट्रा लेना है। आधा कप दही और आधा कप पानी, एक कप चावल के आटे को, ये परफेक्ट है मेजरमेंट। दही और पानी मिक्स मिला के एक कप जितना रहना है, एक कप चावल के आटे को अभी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। एक मिनट तक गूंद लेंगे। ये अच्छा सा गूंदने के बाद अब ये fingers बना लेंगे। इसी तरह थोड़ा सा ये डो लेके एक फिंगर बन गया है। अब इस साइड में रख देती हूँ। इसी तरह और एक फिंगर भी बना सकते हैं और एक मेथड भी दिखा दूँगी। हाथ से भी बना सकते हैं, दो हाथों से इसी तरह भी बना सकते हैं। आपको कौन सा मेथड इजी लगेगा तो वो मेथड में बना लीजिए। fingers का साइज़ छोटा बड़ा करके अपने हिसाब से बना सकते हैं। ज़्यादा मोटा नहीं बना लीजिए बस। ज़्यादा मोटा बनाएँगे तो ये सही से फ्राई नहीं होंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे तो इस बात की ध्यान रख लीजिए। मैं थोड़े fingers बना दी हूँ, अब ये डीप फ्राई करके दिखा दूँगी। अब एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अब पैन में ऑयल ऐड कर लेंगे डीप फ्राई के लिए। अब ये ऑयल को मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छे से गर्म होने देंगे। अब ये ऑयल को चेक करके देखेंगे, थोड़ा सा एक बाउल डाल दूँगी मैं, और थोड़ा ठंडा ही है ऑयल, और थोड़ा गर्म होने देंगे। जब गर्म हो जाएगा तो ऊपर तैरने लगेगा। देखो अब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब ये बाउल को निकाल देती हूँ। अब एक एक करके fingers को ऐड कर लेंगे ऑयल में। सारे एक ही बार नहीं डालना है, एक एक करके ही जितने पैन में आते हैं उतने आप डाल सकते हैं। गैस को लो फ्लेम पे रख के ही डीप फ्राई करना है। ये एक मिनट तक छोड़ दीजिए। एक मिनट के बाद हल्का सा चला देंगे। फर्स्ट ही हम चलाएँगे तो टूट सकते हैं, इसलिए एक मिनट के बाद चम्मच चलाएँगे। एक मिनट के बाद ये लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के बीच बीच में चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक ये fingers को फ्राई कर लेंगे। ये fingers को मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के ही डीप फ्राई करना है। आप हाई फ्लेम पे रख के करेंगे तो ऊपर से तो जल जाएँगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। ये अच्छा सा डीप फ्राई होने के बाद ऊपर तैरने लगेंगे। देखो इसी तरह अब ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर में आ गए ही। अब ये fingers को ऑयल से निकाल देंगे। बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं fingers. अब ये fingers को एक टिश्यू पेपर में निकाल लीजिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जा सके। अब ये बन के तैयार हो गई हैं fingers. इसी तरह हम सारे fingers को भी बना के डीप फ्राई कर लेंगे। बहुत ही आसानी से बना सकते हैं फ्रेंड्स रेसिपी को, बहुत ही कम समय में भी बन जाते हैं। मैं सारे fingers को बना के डीप फ्राई कर दी हूँ। देखो एक कप जितना आटे से कितने fingers बने हुए हैं। अब ये fingers को 15 से 20 दिन तक एयर कंटेनर जार में डाल के स्टॉक रख के कभी भी खा सकते हैं। शाम के नाश्ते में गर्मा-गर्म चाय के साथ सर्व कीजिए, बच्चों को तो बेहद पसंद आएँगे। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए। कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल को आप पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.